बैटरी से चलने वाली साइकल देखी और सोचा क्यूं ना लकडी से साइकल बना दू और ऐसा कर भी दिखाया खबर बिहार के समस्तिपुर के सरसिया गाउं की है आपको पूरी कहानी सुनाते हैं पहले आप ये देखें संजय ने अपनी क्रियेटिविटी से बास की साइकल बना डाली इस अनोखे कारनामे को करने में 25 दिन लगी कुल मिलाकर ये था साइकल बनाने में 500 का खड़ चाया जिसमें कबाडी से खरीदी गई साइकल के रिम, फ्रॉक और टायर शामिल है और बाकी सब बास का है संजय की ये खास पहल एंवायमेंट से उनके प्यार को दिखाती है, साथ ही ये बड़ी यूनीक बात है कि मौडन समय में भी कैसे बास जैसी पूरानी टेकनीक से दमदार चीजे बनाई जा सकती है लोगे की साइकल के मुकाबले बास की साइकल भी उतनी ही तेज है, ये साइकल कमवजन वाली है संजय की ये बास वाली साइकल अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है क्योंकि जो भी देखता है वो यही सोचता है कि बास से साइकल बनाने का आइडिया आया तो आया कैसे? वत्वाइश्यद बना नावर से साइकल साइकल कम घटांब ऊस्टायु और से साइकल की बनाते हैं कि बर कर दया से सिर्फप भास ओंढ़ाने क्षॉच बनावर्प सोटी साइकल करें, जाओ लोकल एटीन के साथ बातचीत में संजय ने खुलासा किया कि उन्होंने इस इनोवीटिव प्रोजेक्ट के लिए ना तो सोशल मीडिया की मदद ली और ना ही किसी विशेशग्य से सला 25 दिन के महनत और 500 रुपे में उन्होंने ऐसी साइकल बना दी जो आम साइकल की तरह ही चलती है और अब बास से बनी साइकल उनकी सवारी बन गई है लोकल एटीन के लिए समस्तिपुर से अमित कुमार की रिपोर्ट